Welcome to super fast English academy दोस्तों, मैं आपको बताने वाला हूं दिल्ली पुलिस MTS के अंदर जो पेपर पोस्टपोन हुआ है, बहुत सारे बच्चों का अलग अलग डेट को एग्जाम होने वाला है, ठीक है। ये कंफर्म नहीं है। देखिए अभी मैं आपको बता दूं, पर्टिकुलर बच्चों का एग्जाम जो है वो पर्टिकुलर डेट को होगा, तो उनका जो डेट है वो अलग अलग को डेट घोषित हुआ है। अभी आपको क्या करना है, जो आपको प्रॉब्लम आ रही है, आप अपना मोबाइल जो आपने रजिस्टर्ड करवाया था ना आप फॉर्म भरते समय, उस पर देखिए मैसेज आया होगा। अगर उस पर भी मैसेज नहीं आया तो फिर आप एक ऐसे ऐसा करिएगा कि आप अपना दोबारा से एडमिट कार्ड डाउनलोड करना। तो हो सकता है जब आप दोबारा से एडमिट कार्ड डाउनलोड करेंगे तो उसमें आपको डेट दिखाई देगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि वही एडमिट, देखिए एडमिट कार्ड वही रहेगा, आप देख लीजिए यहाँ पर लिखा हुआ है एडमिट कार्ड वही रहेगा, टाइम वही है, वेन्यू स्थान भी वही है, दिल्ली तो दिल्ली, मुंबई तो मुंबई में होगा, ठीक है। तो बस क्या करना है, आपको दो जगह से कंफर्मेशन प्राप्त करना है। वैसे तो होगा जनरली वो सभी के पास उनका मोबाइल नंबर, जो वो मोबाइल नंबर के जरिए उनको मैसेज किया जा रहा है कि इस डेट को आपका एग्जाम है। अगर फिर भी वो आपको जानकारी प्राप्त नहीं हो रही है तो फिर इसका सिर्फ एक ही सोल्यूशन है कि आप एक बार दोबारा से अपना एडमिट कार्ड जो है वो डाउनलोड करना, ठीक है। जब आपका मान लीजिए अगर आपको 25 तारीख को पेपर है, 25 दिसंबर को, तो आप 22 या फिर 23 तारीख को या फिर you know 20 तारीख को आप अपना एडमिट कार्ड एक बार दोबारा से डाउनलोड करके देखना। अगर उसमें मान लीजिए अगर कुछ चेंजमेंट हुआ होगा तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके एडमिट कार्ड में भी जो डेट है वो चेंज कर दी गई होगी, ठीक है। तो दो जगह से आपको जानकारी प्राप्त हो सकती है। ऐसा नहीं कि सारे बच्चों का ही जनवरी में होगा, हो सकता है किसी का 29 दिसंबर को हो सकता है, किसी का 5 जनवरी को हो सकता है, किसी का एक दो दिन आगे बढ़ गया है। बट ये चीज ये तो कंफर्म है कि बढ़ गया है, तो आपको इसी की जानकारी आप अपने मोबाइल एक बार चेक कर लीजिएगा, वहां से जानकारी, अदरवाइज अपना एडमिट कार्ड दोबारा से डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। और ये न्यूज अपने जो भी आपके you know student हैं, आपके आपके जो भी फ्रेंड्स हैं, आप उनको ज़रूर शेयर करें, क्योंकि हो सकता है अगर वो डाउट में हो सकते हैं, कंफ्यूज्ड हो सकते हैं वो कि क्या सभी का पेपर जनवरी में होगा, तो उसी कंफ्यूजन को दूर करने के लिए मैंने आपको एक शॉर्ट वीडियो दिया है। वीडियो को शेयर करना, लाइक करना और अपने दोस्तों में इसे जरूर शेयर करना ताकि वो कंफ्यूज ना हो और उनकी जो प्रॉब्लम्स है वो सॉल्व हो जाए। Thank you.